गोल्डेन मिल्क के बारे में तो आप खोब सुनते ही हैं और हमने भी कई बार कहा है कि गोल्डेन मिल्क यानि की हल्दी तूद आपको लेना चाहिए अपनी इम्मिनिटी को इस्ट्रॉंग करने के लिए और अब तो गवंबेंट ओफ इंडिया की मिनिस्ट्री ओफ आयूस ने भी कोरोना से बचाब के लिए अपने गाइडलाइन्स में हल्दी को सामिल किया है नमस्कार मैं पंचम और एक पर फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल बग्दराभामस में कोरोना से बचाब के लिए सरकार समय के अनुसार गाइडलाइन्स निकालती रहती है तो अब मिनिस्ट्री ओफ आयूस ने भी कोरोना से बचाब के लिए गाइडलाइन्स निकाला है जिसमें विविन तरह के आयामों को सामिल किया गया है जिसे फॉलो करके कोरोना से बचा जा सकता है आयूस मिनिस्ट्री ने अपने फिजीकल वो डाइटरी दोनों ही मीजर्स में हल्दी को सामिल किया है जहां फिजीकल मीजर्स में उन्होंने हल्दी को गारगिल करते वकवानी में बिलाने की सलादी है तो वही dietary measures में उन्होंने रोज हल्दी दूद लेने की सलादी है कोरोना से बचाप के लिए जरूरी है कि हम सभी दिजानेदेशों का पालन करे और अपने डाइट में आज से ही हल्दी को सामिल कर ले और सबसे जरूरी बात कि हम कोरोना से बचाप के प्राकिर्तिक तरीकों पर जोर दें क्योंकि जहां सब फेल है वहां आयरुवेद अपना चमतकार दिखा रहा है और ये जगजाहिर है और सब लोग अब इसे खुद में महसूस कर रहे हैं कि आयरुवेद का कितना महत्व है तो आप आज से ही अपने डाइट में हल्दी को सामिल करें लेकिन ध्यान रहें आप किसी साधारन हल्दी को इस्तेमाल कर अपने स्वास्त के साथ खिलवार ना करें बलकि आप मेडिसनल हल्दी से बने बगदरा का ओर्गैनिक सप्लिमेंट टंपलू का इस्तमाल करें लेकिन ध्यान रखिए साधारन हल्दी के इस्तेमाल से बचिए क्योंकि वो आपकी स्वास्त के लिए खतरनाक भी हो सकता है बलकि आप आज ही ओर्डर कीजिए बगदराफाम्स का ओर्गैनिक सप्लिमेंट टंपलू जिसे आप 9560254646 पर ओर्डर करके मंगवा सकते हैं या नहीं तो आप बगदराफाम्स.com से भी इसे ओल्लाइन ओर्डर कर सकते हैं कोरोना से बचाब के लिए गाइडलाइन से जूरी इस इनफोर्मेशन को आप भी दूर दूर तक सेयर करें ताकि लोग जागरूप हो सके और अपना खयाल रख सके अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपके मन में कोई विचार है तो उसे नीचे कमेंट कीजिए धन्यवाद